राधे राधे एवरीवन, आप सभी को हनुमान जयंती की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चैत्र मास की पूर्णिमा तिथि को हनुमान जी के जन्म दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष यानी 2022 में हनुमान जयंती 16 अप्रैल को मनाई जाएगी। हनुमान जयंती के दिन बजरंगबली हनुमान की पूजा की जाती है। पूजा के लिए हमें जो जो सामग्री चाहिए होगी आज की वीडियो में वो सभी सामग्री मैं आपको दिखाऊंगी। तो चलिए सामग्री देख लेते हैं। हनुमान जयंती के दिन बजरंगबली हनुमान की पूजा के लिए सबसे पहले हमें एक पटड़ा या एक चौकी चाहिए होगी। इसके साथ ही हमें लाल रंग का कपड़ा चाहिए होगा आसन बिछाने के लिए, तो आप लाल रंग का कपड़ा ले लीजिए। हनुमान जी को लाल रंग अति प्रिय है, तो पूजा में जहां तक हो सके ज्यादातर चीजें आप लाल रंग की यूज करें। इसके बाद देखिए हमें बजरंगबली हनुमान की कोई भी फोटो या मूर्ति लेनी होगी। साथ में ही आप रामचंद्र जी की फोटो या प्रतिमा जरूर ले लें। यहाँ पर देखिए हनुमान जी के सीने में ही रामचंद्र जी की फोटो है, तो यहाँ पर भी आप रामचंद्र जी का पूजन कर सकते हैं। तो हमने हनुमान जी की फोटो ले ली है। साथ में ही गणेश जी का भी पूजन जरूर किया जाता है, तो आप गणेश जी की भी फोटो या प्रतिमा ले लीजिए या आप सुपारी से भी गणेश जी बना सकते हैं। इसके बाद अगर आपके पास रामायण का ग्रंथ है तो आप रामायण का भी पूजन इस दिन जरूर करें, क्योंकि रामचंद्र जी का जब पूजन करते हैं तो बजरंगबली हनुमान अपने आप ही प्रसन्न हो जाते हैं। बगैर रामचंद्र जी का पूजन किए हनुमान जी कभी भी प्रसन्न नहीं होते हैं। तो अगर आपके पास रामायण है तो आप रामायण जरूर लें। अगर रामायण नहीं है तो आप सुंदरकांड की पुस्तक ले सकते हैं या तो आप हनुमान चालीसा की पुस्तक ले सकते हैं। और देखिए रामायण में पूरा राम दरबार है, यहाँ पर आपको हनुमान जी भी मिल जाएंगे। तो अगर हनुमान जी की फोटो नहीं भी है तो आप रामायण की पूजा कर सकते हैं, इसमें आप सभी का पूजन हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने रामायण ले ली है। अब हम देख लेते हैं कि पूजा की थाली में हमें क्या-क्या सामग्री लेनी होगी। सबसे पहले तो हम एक लोटा शुद्ध जल ले लेंगे। तो यहाँ पर हमने एक लोटा जल ले लिया है। उसके बाद देखिए हमें ऑरेंज कलर का जो सिंदूर आता है, जो हनुमान जी को चढ़ाया जाता है, ये सिंदूर ले लेना है। अगर आप चोला चढ़ा रहे हैं तो आपको ज्यादा लेना होगा और तिलक करने के लिए रहे हैं तो थोड़ा बहुत लेना होगा। इसके बाद आप तिलक करने के लिए चंदन ले सकते हैं। साथ में ही देखिए हम पूजा के लिए चावल ले लेंगे। एक हमें देसी घी का दिया लेना है। आप चाहें तो आप चमेली के तेल का भी दिया ले सकते हैं। अगर आपके पास चमेली का तेल उपलब्ध है तो आप चमेली के तेल का दिया ले लीजिए, नहीं तो आप देसी घी का दिया ले लीजिए। धूप ले लेंगे हम। इसके साथ ही हम जनेऊ लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हम गणेश जी के लिए जनेऊ ले लेंगे, श्री रामचंद्र जी के लिए जनेऊ लेंगे और हनुमान जी के लिए जनेऊ लेंगे। तो हमने जनेऊ ले लिए हैं। इसके बाद हम कलावा ले लेंगे। तो आप वस्त्र स्वरूप समर्पित करने के लिए कलावा ले लें और साथ में ही देखिए हम दक्षिणा जरूर लेंगे, यथा संभव आप दक्षिणा ले लीजिए। पूजा में भोग समर्पित करने के लिए यहाँ पर हमने ये गुलदाना आता है, बूंदी जिसको बोलते हैं, तो ये बूंदी ले ली है। आप चाहे तो बूंदी के लड्डू ले सकते हैं, लड्डू भी हनुमान जी को अति प्रिय है, या गुलदाना आप ले लीजिए। आप चूरमे के लड्डू भी ले सकते हैं। हमारे यहाँ पर हनुमान जी को चूरमे के लड्डू चढ़ाए जाते हैं, तो चूरमे के लड्डू मैंने ले लिए हैं। साथ ही देखिए केला बहुत पसंद होता है हनुमान जी को, तो आप केले का फल जरूर समर्पित करें। जब भी आप हनुमान जी की पूजा करें केला जरूर समर्पित करें। तो ये चीजें हमने भोग के लिए ली हैं। साथ ही हमने कुछ फूल ले लिए हैं, तो जो भी फूल आपको मिल जाए आप वो फूल ले लीजिए। फूल माला अगर आपको मिल जाए तो आप फूल माला ले लीजिए। अगर किसी कारण से आपको फूल नहीं मिलते हैं तो आप बगैर फूलों के भी हनुमान जी का पूजन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हनुमान जयंती के पूजन के लिए जो बेसिक सामग्री हमें चाहिए होगी वो सारी सामग्री मैंने आपको दिखा दी है। इसके अलावा आप सामग्री को कितना भी बढ़ा सकते हैं, लेकिन अगर आप हनुमान जयंती पर हनुमान जी का पूजन कर रहे हैं तो इतनी सामग्री तो आपको चाहिए ही होगी। हनुमान जयंती के दिन हनुमान जी का पूजन करने के लिए आप अलग से चौकी भी लगा सकते हैं, या आप अपने घर के मंदिर में जहां पर आप रोजाना पूजा करते हैं वहां पर भी हनुमान जी का पूजन कर सकते हैं। फ्रेंड्स, हनुमान जयंती की पूजा सामग्री का ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, अगर वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय बजरंगबली, राधे राधे।